दोस्तो इस दुनिया में एक ऐसा विखती है जिनके दो के बदले 3 नेपल हैं क्या आपको पता है इस दुनिया में सबसे बड़ी आँखे किनकी हैं और किस बीमारी के चलते आदमी के पुरे चेहरे पर भालूग जाते हैं और एक ऐसा इंसा जिनके पैर उनके ऊपर के बोड़ी से तीन गुना ज्यादा भारी है दोस्तो अगर आप भी इन सब के बारे में नहीं जानते हैं तो बने रहे ये वीडियो के अंट तक नमबर 16 दोस्तो क्या आप अपनी आँखों को बाहर निकाल सकते हैं दोस्तो इस फोटो में आप इस महिला को देख रहे हैं इनका नाम किन गुड मैन है ये अपनी आँखों को 12 mm तक बाहर निकाल सकती हैं दोस्तो इन्हें दुनिया में सबसे बड़ी आँखों वाली लेडी के नाम से जाना जाता है और इन्हें इसके लिए इनका नाम Guinness Book of World Record में भी सामिल है दोस्तो इन दोनों जुड़वा बहनों का नाम Abigail Hansel and Brittany Hansel है दोस्तो इन जुड़वा बहनों की खांस बात ये है कि ये आपस में जुड़ी हुई है दोस्तो इन दोनों बहनों के पास इन दोनों के पास केवल दो हाथ और दो पैर है जिसके लिए इन दोनों को कोई काम करने के लिए एक दूसरे को सपोर्ट करना पड़ता है दोस्तो क्या आपने कभी किसी के पूरे चेहरे पर बाल देखी है अब कोर्स नहीं देखी होगी लेकिन अभी आप जिने देख रहे हैं इनका नाम जीसस फरजाटो है दोस्तों इनके पूरे चेहरे पर बहुत ही ज्यादा बाल है दरसल जीसस को हाइपर ट्रिकोशिस नाम की बिमारी है जिसके चलते इनके पूरे चेहरे पर बाल है दोस्तो इनके केवल पैरों का बजन, इनके अपर बोडी के बजन से तीन गुना ज़्यादा है दोस्तो आपकी जनकारी के लिए बता दे, इस बीमारी को प्रोटियस सिंड्रोम कहा जाता है और ये आज तक 120 लोगों में ही देखा गया है दोस्तो टॉमस टनीफोड एक पैरा साइकलिस्ट है दोस्तो ये MDP सिंड्रोम से ग्रस्त है दोस्तो इस बीमारी के चलते सरीर के अंदर फैट बढ़ना ही रुख जाता है मतलब आपके सरीर में सरीर को फ्रेट रखने के मुताबिक भी फैट नहीं होने देता है दोस्तो ये अपने जन में के वाक्त एक दम नॉर्मल थे लेकिन जब ये 12 साल के हुए तो इन्होंने अपना वजन खोना शुरू कर दिया और ये MDP सिंड्रोम नाम की बीमारी आज तक 12 लोगों में ही देखा गया है दोस्तो अगर हम आपको कहेंगे कि गाय कभी भी आपको बाइट नहीं कर सकते हैं काट नहीं सकते हैं तो आपको यकीन नहीं होगा लेकिन आपको बता देख गाय के और जीवो की तरह दुनों तरफ दात नहीं होते हैं उसके केवल नीचे की तरफ दात होते हैं जिससे की वे केवल चबा सकते हैं काट नहीं सकते हैं दोस्तो क्या आपको पता है इस दुनिया में ऐसा कौन सा स्कूल है जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे पढ़ते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि वो इस्कूल इंडिया में ही है दोस्तो इसी स्कूल का नाम The City Montessori School है जो कि उत्तरपदेश के लखनाव सिटी में है दोस्तो यहाँ पर डेली 56,000 बच्चे पढ़ने आते हैं इसके चलते हैं इसी स्कूल का नाम Guinness Book of World Record में भी सामिल है दोस्तो आप लोगो ने क्या ये नोटीस किया है किसी घोडे के स्टेचू में किसी घोडे की चारो टांगें जमिन पर तो किसी कि दो टांगें उठी क्यों रहती हैं दोस्तो जिस स्टेचू में घोडे की दो टांगें उठी रहती हैं उसका मतलब उस घोडे पर सवार राजा की मिरतिव युद्ध करते टाइम हुई है और जिसकी एक टांगे उठी रहती है इसका मतलब उस आदमें की मृतिव युद्ध में चोट लगने की बज़ासे हुई है और अगर चारों टांगे जमिन पर हैं तो इसका मतलब उसकी मृतिव नेचुरली हुई है दोस्तो क्या आपको पता है दुनिया का सबसे पुराना होटेल कौन और कितना पुराना है दोस्तो दुनिया का सबसे पुराना होटेल का नाम निसियामा ओंसेन की अंकर है दोस्तो यह होटेल जपान में है जो की 300 साल पुराना है दोस्तो इस होटल का नाम Guinness Book of World Record में भी सामिल है दोस्तो क्या आपको पता है एक ऐसा फोटोग्राफर है जिने अपने कैमरे से इतना प्यार है कि वे अपने घर को ही बिल्गूल कैमरे के सेप में बना दिये हैं जिने आप इस्क्रीन पर देख रहे होंगे दोस्तो ये करनाटा के रहने वाले हैं जिनका नाम है रवी हुंगल दोस्तो इनके घर के बाहर दिवार पर आपको SD काड कैमरे लेंस देखने के लिए भी मिलेगा नमबर 6 धुस्तो सहारा रेगिस्तान में एक एसी जगा है जिसे देखने में वो आँखी तरह दिखती है और उसे Eyes of Sahara कहा जाता है धुस्तो ये देखने में बहुत ही amazing लगता है दोस्तो अक्षर आपको कैलास परवत के बारे में कुछ न कुछ बताये जाता है दोस्तो ये तो बात सच है कि कैलास परवत की उचाई माउंट टेवरेस्ट से भी कम है फिर भी आज तक उस पर कोई चड़ नहीं पाया है दोस्तो वहाँ जाने वाले लोगो का मानना है कि वहाँ नाकुन और बाल बहुत ही ज्यादा तेजी से बढ़ते हैं मतलब यहाँ जितना नाकुन साथ दिनों में बढ़ता है उतना नाकुन वहाँ पे तीन दिन में ही बढ़ जाता है और वहाँ जाने वाई लोग का ये भी मानना है कि वहाँ उम्र भी तीजी से बढ़ता है दोस्तो आप लोगोंने King Cobra को तो देखा ही होगा जो कि कुछ ऐसा दिखता है लेकिन क्या आपको पता है अगर आप उसे बीना मानस के मतलब उसके असकेलेटन को देखेंगे तो वह ऐसा दिखेगा दोस्तो कुछ इस परकार का दिखता है King Cobra का सकेलेटन दोस्तो क्या आपको पता है जैसे music सुनते वक्त हम relax feel करते हैं अच्छा लगता है अगर वैसे पेड़ों को music सुनाया जाए तो क्या होगा दोस्तो ऐसा कहा जाता है कि अगर पेड़ों को music सुनाया जाए तो वह तीजी से group करने लगेंगी दोस्तो यह तो आप जानते हैं कि इस दुनिया में हर एक इंसान के दो नेपल होते हैं चाहे वो male हो या female लेकिन Mark Wallwork एक ऐसे बेखती हैं जिनके दो नहीं बलकि तीन नेपल हैं दोस्तो ये अमेरिका में रहने वाले Mark Wallwork एक एक्टर और एक विजनेसमेन भी हैं तो दोस्तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी पढ़े लेखर अणाी जातुर कालरुठे और सबस्तों दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियों